अब कुम कुम भागे लेने जा रहा है से सा बुस्त एक महीने की लीप के बाद और करैक्टर्स के डाइनमिक्स में कुछ changes आपको देखने को मिलेंगे जो सबसे जादा चेंजित होंगे वो होंगे रनबीर और प्राची की relationship में तो रनबीर और प्राची में काफी major changes आपको देखने को मिलेंगे इस एक महीने के बाद because रनबीर जो है वो एक काफी बड़ा business tycoon बन जाएगा वो काफी बड़ा business man बन जाएगा और वो अपने business को एक नए level पे ले जाएगा next level पे ले जाएगा और वो बहुत बड़ा business man बन जाएगा वो काफी यदा busy रहने लग जाएगा अपने काम वगएरा के साथ और वो इतनी उचाई तक पहुचा देगा इस business को कि उसके पास इतना time भी नहीं होगा कि वो अपनी personal life वगएरा के बारे में सोचे और रनबीर और पराची में हो जाएगी separation तो पिछली बार अभी परग्या में separation हो गई थी लीप के बाद इस बार रनबीर और पराची में separation हो जाएगी यानि कि ये दोनों हो जाएगे अलग और रनबीर इतना busy हो जाएगा business वगएरा के साथ कि उसको याद भी नहीं आएगी उसकी personal life वगरा के बारे में और अगर हम पराची की बात करें तो वो भी एक single life lead कर रही होगी एक महीने के बाद तो एक महीने के बाद इनकी separation देखने को मिलेगी ये दोनों अलग हो जाएंगे और ये सब dynamic changes हमें देखने को मिलेंगे रनबीर और पराची के characters में बागी characters वगरा में क्या changes वगरा आएंगे वो जबी information मिलती है तो वैसे ही मैं उन पर वीडियो बना दूँगा फिलाल के लिए यही है कि एक महीने का leap लिया जा रहा है जादा बड़ा leap तो नहीं है में चीज जो है वो leap के बाद यही चेंज होनी है कि रनबीर और पराची की separation होगी तो वीडियो को like कर दीजे कुछ info मिली हो तो share कर दीजे कुमकुम भागे के fans के साथ comment से बताइए आप excited हैं इस leap के लिए या फिर नहीं आप चाहते हैं इस leap को या फिर नहीं और गैस इसी leap पर या फिर कुमकुम भागे के latest जो भी news होगी वो आप तक पहुंचती रहेगी तो उसके लिए हमारे चैनल को कर लीजे subscribe साथ में जो bell icon है यानि की घंटे को option असको जरूर दबा लीजे ताकि मैं किसी भी वीडियो को जालू तो आप मिस ना करें आप तक notification पहुंच जाए सारी कुमकुम भागे और जी टीवी news की तो फिलाल के वीडियो में इतना ही हम मिलते है next वीडियो में अभी के लिए चलता हूँ good bye